Hello students, good morning, welcome to our class AS technic make your mind sharp. और आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल AS TECHNIC पर। तो आज अपनी चल रही है इंटरनेट एंड वेब टेक्नोलॉजी की क्लास चल रही है और इसमें एचटीएमएल चैप्टर चल रहा है, जिसमें केवल दो टॉपिक आपके बचे हुए हैं, फॉर्म बनाना और फ्रेम बनाना। ठीक है, उससे पहले अपन ने पिछली क्लास में सीखा था कि टेबल को कैसे क्रिएट किया जाता है। ठीक है, टेबल में कौन-कौन से टैग का यूज किया जाता है, जिन टैग का यूज करके हम एक टेबल को क्रिएट कर सकते हैं। टी एच क्या होता है, टी डी क्या होता है, टी आर क्या होता है, टेबल एलिमेंट क्या होता है, कैसे इनका यूज किया जाता है, ये सब अपन पिछली क्लास में पढ़ चुके थे। और आज की क्लास में अपन को पढ़ना है क्या <clears throat> कि जो टेबल बनती है उसके एट्रीब्यूट कौन-कौन से होते हैं। ठीक है, सो आज हमें क्या पढ़ना है, attribute of table element, attribute of table element. जो हमने टेबल एलिमेंट पढ़ा था उसके क्या-क्या एट्रीब्यूट होते हैं। तो जरा आप अपने दिमाग से सोच के बताइए कि हम क्या-क्या कर सकते हैं टेबल के साथ। ठीक है, एक आपको हमने टेबल दे दी, आप उस टेबल में क्या-क्या चेंजेस कर सकते हो। सबसे पहला, हम टेबल में बॉर्डर लगा सकते हैं। ठीक, टेबल को शिफ्ट कर सकते हैं यहाँ वहाँ, है ना, मतलब अलाइनमेंट, है ना। तो जो जो आपके दिमाग में आ रहे हैं वही सारे इसके एट्रीब्यूट हैं। सबसे पहला हम क्या कर सकते हैं, इसको अलाइन कर सकते हैं, यस और नो। क्या कर सकते हैं हम, टेबल को अलाइन ही कर सकते हैं, है ना। तो अलाइन एट्रीब्यूट का यूज किया जाता है for aligning the, for the alignment of the table. ठीक है, टेबल के अलाइनमेंट के लिए हम क्या करते हैं, अलाइन एट्रीब्यूट का यूज करते हैं। अब अलाइन एट्रीब्यूट क्या करता है, अलाइन एट्रीब्यूट जो हमारी टेबल होती है उसको लेफ्ट राइट सेंटर में क्या कर देता है, शिफ्ट कर देता है, अलाइनमेंट की जो वैल्यू होती है। लिखा कैसे जाता है इसको, लिखा ऐसे जाता है कि ये लिखा हमने टेबल और टेबल के अंदर लिखा हमने अलाइन, ठीक, इक्वल डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर हम क्या लिख देंगे, इसकी वैल्यू, ठीक है, और इसको कर देंगे क्लोज सिंपल से। ठीक, तो ये इस टाइप से ये इसका क्या हो जाएगा, आपका सिंटैक्स हो जाएगा। ठीक है, और डॉट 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 इसके साथ जो भी आएंगे वो, और बाद में जाके स्लैश टेबल तो आपको लगानी ही है क्योंकि टेबल को बंद करना पड़ेगा आपको। क्लियर। सो ये आपका क्या होता है, अलाइनमेंट का सिंटैक्स होता है, जहां पे वैल्यू जो होती है वो वैल्यू क्या-क्या हो सकती हैं। ठीक, तो ये जो वैल्यूज हैं उनमें से आपकी एक तो हो सकती है हम टेक्स्ट को लेफ्ट में, टेबल को लेफ्ट में शिफ्ट कर दें, दूसरा हम टेबल को राइट में भी शिफ्ट कर सकते हैं, और तीसरा हम टेबल को सेंटर में शिफ्ट कर सकते हैं, and the last is justify.
क्या कर सकते हैं इसको हम जस्टिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चार वैल्यू आपकी किसकी हो सकती है टेबल में, अलाइन एट्रीब्यूट की ये चार वैल्यू हो सकती हैं, left, right, centre and justify. Left क्या करेगा, लेफ्ट टेबल को लेफ्ट में अलाइन कर देगा। राइट क्या करेगा, वेब पेज की राइट में टेबल को अलाइन कर देगा। सेंटर क्या करेगा, वेब पेज के बिल्कुल सेंटर में टेबल को अलाइन कर देगा। और जस्टिफाई जैसा आपका टेक्स्ट चल रहा है उसी के अकॉर्डिंग वो टेबल को सेट कर देगा। क्लियर कि नहीं आ गया? ओके, सो ये हो रहा आपका पहला एट्रीब्यूट अलाइन एट्रीब्यूट। नोट कर लो जिसे करना है। एंड द नेक्स्ट इज, और क्या कर सकते हैं बताओ हम? हम्म हो गया। चलो दूसरा, दूसरा जो एट्रीब्यूट हमारे दिमाग में आ रहा है कि सर हम इसमें क्या लगा सकते हैं, सर बॉर्डर लगा सकते हैं। Yes, we can use border all around the table. Table के चारों तरफ अपन क्या लगा सकते हैं, बॉर्डर लगा सकते हैं। इससे पहले जो हमने आपको बताया था उसमें टेबल में कोई बॉर्डर नहीं था, सिंपल सीरियल नंबर लिखे हुए थे, नाम लिखा हुआ था, डेजिग्नेशन लिखा हुआ था एंड सैलरी लिखा हुआ था। क्लियर? जो मैंने लास्ट क्लास में आपको एग्जाम्पल दिया था उस एग्जाम्पल में मैंने आपको क्या बताया था बच्चों कि एक सीरियल नंबर लिखा था, उसके बाद नाम लिखे थे, फिर डेजिग्नेशन लिखी थी एंड उसके बाद सैलरी लिखी थी। ठीक, तो उस टेबल में हमने कहीं भी आपको बॉर्डर दिखाया नहीं था। ठीक है, तो बॉर्डर का यूज कैसे किया जाता है, बॉर्डर क्या करता है, टेबल के चारों तरफ बॉर्डर लगाने के लिए हम इसका यूज करते हैं। बॉर्डर का यूज टेबल के चारों तरफ बॉर्डर लगाने के लिए करते हैं। ठीक है, इसमें हम करते क्या हैं, इसमें हमें, इसमें आ, हम क्या करते हैं, टेबल एट्रीब्यूट, वो टेबल एलिमेंट के अंदर लिखते हैं B O R D E R border, और बॉर्डर इज इक्वल टू यहाँ हम दे देते हैं वैल्यू। ठीक है, और इसको कर देते हैं close and dot dot dot, बीच में तो कुछ आएगा ही, और आपको स्लैश टेबल के साथ इसको क्या कर दिया जाता है, क्लोज कर दिया जाता है। It is the syntax to apply border on your table. अपनी टेबल पर बॉर्डर को अप्लाई करने का सिंटैक्स ये रहा, जहां पर जो वैल्यू होती है, यहाँ पर ये जो वैल्यू होती है बच्चों, ये वैल्यू किस में होती है, पिक्सल में होती है। किसमें होती है, पिक्सल में होती है। ठीक है, जितने पिक्सल का आप बॉर्डर चारों तरफ लगाना चाहते हो वो पिक्सल यहाँ पे क्या करेंगे हम डिफाइन करेंगे, और आपका क्या आ जाएगा, पिक्सल लग, वो बॉर्डर लग के आ जाएगा। ठीक, एक बात का जरूर ध्यान रखें क्या, कि इसमें जो हम बॉर्डर देंगे वो बॉर्डर आपका क्या होना चाहिए, एक पूर्णांक होना चाहिए, नंबर होना चाहिए। ठीक है, पॉइंट में या फ्रैक्शन में हम वैल्यू नहीं देंगे, या तो वन होनी चाहिए या टू या थ्री या फोर या फाइव या सिक्स। अब फाइव अपॉन सिक्स नहीं होनी चाहिए, क्लियर ना। तो जो आपकी वैल्यू है बॉर्डर की वो कैसी होनी चाहिए, एक पूर्णांक संख्या होनी चाहिए। क्लियर बात की नहीं? ठीक है, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं आपसे कहूँ कि हमने लिखा कि टेबल, और टेबल के बाद लिखा मैंने बॉर्डर, और border equal to double inverted comma लिख दिया फोर।
ठीक, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये होगा कि हमने जो चारों तरफ क्या लगाया हुआ है, जो टेबल बनाया हुआ है, उस टेबल के चारों तरफ चार पिक्सल का क्या आ जाएगा, बॉर्डर आ जाएगा पूरी टेबल में। क्लियर ना, बात समझ में आ गई कि नहीं? कितने पिक्सल का आ जाएगा, चार पिक्सल का। और बढ़ा दो तो और ज़्यादा पिक्सल का आ जाएगा। क्लियर बात की नहीं? तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं, अपने टेबल में बॉर्डर को अप्लाई करते हैं। ठीक है, और क्या कर सकते हैं भाई, हमारा ये सेल अभी इतना सा है, हम इसको बढ़ा भी तो सकते हैं, है ना। सेल की साइज को बढ़ाना या घटाना, कॉलम की साइज को बढ़ाना या घटाना, है ना, कर सकते कि नहीं कर सकते बताओ। ठीक है, तो अपना तीसरा एट्रीब्यूट देखो जरा। इसमें पूरे एलिमेंट नहीं दिया। चलो विड्थ, अगला कौन सा एट्रीब्यूट है हमारा, विड्थ एट्रीब्यूट। ठीक है, कौन सा एट्रीब्यूट है अगला, विड्थ एट्रीब्यूट। विड्थ एट्रीब्यूट का यूज क्या किया जाता है, टेबल की चौड़ाई को निर्धारित करने के लिए। विड्थ मतलब क्या है, टेबल की जो चौड़ाई है उसको क्या करने के लिए, निर्धारित करने के लिए हम क्या करते हैं, विड्थ एट्रीब्यूट का यूज करते हैं, टेबल की चौड़ाई का। ठीक है, इसमें हम करते क्या है, विड्थ के अंदर हम क्या देते हैं, एक वैल्यू देते हैं। ठीक है, और जैसे कि मतलब क्या है, जैसे हमने कहा अभी हमारा ये टेबल है, ठीक, ये है हमारा वेब पेज, और वेब पेज पे इतने पार्ट पे आ रही टेबल, इतने पे। ठीक, अब हमें इतने पे नहीं चाहिए, हमें ये हमारा वेब पेज रहा और इसके इतने पार्ट पे टेबल चाहिए, ठीक है ना। तो इसकी विड्थ को बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, विड्थ एट्रीब्यूट का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो क्योंकि अपन वहाँ पे डायरेक्ट इसको खींच नहीं सकते ना, कि इसको जैसे एम एस वर्ड वगैरह में हम टेबल को बढ़ाते हैं तो क्या करते हैं, उसको खींच देते हैं, तो जितना लंबा करना चाहें उतना लंबा, इतना चौड़ा करना चाहें उतनी चौड़ाई हम टेबल को कर सकते हैं। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है ना, यहाँ पे तो आपको वैल्यू दे के बतानी पड़ेगी। ठीक, तो हम करते क्या है इसमें, इसमें हम टेबल लेते हैं और यहाँ लिखते हैं width equal to double inverted comma के अंदर हम क्या लिख देते हैं, वैल्यू, और ये क्लोज। जहाँ पर ये जो वैल्यू होता है, ठीक है, ये पिक्सल में नहीं, ठीक है, ये पिक्सल में नहीं होता है, यहाँ जो वैल्यू होती है, ठीक है, ये वैल्यू आपकी किस में होती है, परसेंटेज में होती है। ठीक है, किसमें होती है, परसेंटेज में। किसमें होती है, परसेंटेज में। और किसका परसेंट होता है, पूरे वेब पेज के कितने परसेंट पार्ट पे आप इस टेबल को देखना चाहते हो। ठीक है, वैल्यू का मतलब क्या है यहाँ पे, वैल्यू आपकी किसमें होगी, परसेंटेज में। किसके परसेंटेज में, वेब पेज का कितना परसेंट हिस्सा टेबल से घिरा होगा। ठीक, जितना परसेंट आप डिसाइड करोगे, फॉर हमने बोला फिफ्टी परसेंट, ठीक, तो इसका मतलब क्या है कि जो टेबल है, टेबल है वो वेब पेज के पचास परसेंट हिस्से में आ जाएगी। हम्म? अरे वो तो करनी ही है, वो तो कॉमन सेंस की बात है। टेबल ऑन किया है तो टेबल तो क्लोज करनी है, because table is a container element. ठीक है, अब हमने नहीं लिखा तो वो करना तो है ही। ठीक है, तो इसमें वैल्यू जो होगी वो किसमें होती है, अपनी परसेंटेज में होती है कि कितने परसेंट में वैल्यू आपको इसमें डिसाइड करनी है। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ठीक है, इसके बाद आता है आपका सेल स्पेसिंग और फिर है सेल पैडिंग। ठीक है, क्या है? सेल स्पेसिंग और सेल पैडिंग। ठीक है, तो तीन हो गया। चौथा एट्रीब्यूट जल्दी से देख लो, क्या है आपका? Cell spacing. Cell spacing का मतलब क्या होता है, नाम से ही समझ में आ गया होगा, दो सेल के बीच में कितना स्पेस दे रहा है, ठीक है, उसको डिसाइड करने के लिए हम क्या कर देते हैं, सेल स्पेसिंग का यूज़ करते हैं। सपोज that एक सेल अपनी ये रही और दूसरे सेल के बीच में हमें पाँच मेगा पिक वो पाँच पिक्सल का क्या देना है, गैपिंग देनी है। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, इसको कैसे लिखते हैं, इसको लिखते हैं टेबल एलिमेंट। ठीक, टेबल एलिमेंट यूज़ करेंगे, टेबल एलिमेंट यूज़ करेंगे, सेल स्पेसिंग लगाएंगे, सेल स्पेसिंग लगाएंगे, इक्वल डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर हम क्या लिख देंगे, वैल्यू लिख देंगे और इसको क्लोज कर देंगे। यहाँ पे जो वैल्यू आएगी आपकी, ये वैल्यू पिक्सल में होगी कि दो सेल के बीच में आप कितने पिक्सल का क्या लगाना चाहते हो, स्पेसिंग देना चाहते हो, उतनी स्पेसिंग, उतने पिक्सल यहाँ पे आप वैल्यू डिसाइड कर देंगे। बात समझ में आ गई कि नहीं आई? ठीक है, ये सब चीज़ें जितने भी एट्रीब्यूट हैं, ये सारे एट्रीब्यूट आप एक टेबल बनाओ और उस टेबल में आप क्या करोगे, घर पे एक टेबल बनाना बढ़िया कंप्यूटर पे, ठीक है, और उसमें ये सारे एट्रीब्यूट लगा के देखा करो कि हम अगर ये वाला एट्रीब्यूट करेंगे तो क्या चेंजेस आ रहे हैं। ठीक है, एक प्रोग्राम बना लो, सेव कर लो, फिर उसी में चेंज करते जाओ, रीलोड करते जाओ, चेंज करते जाओ, रीलोड करते जाओ, तो आपको समझ में आता जाएगा कि हर एक एट्रीब्यूट का यूज़ क्या हो रहा है। ठीक है, अगला एट्रीब्यूट जो है वो हमारा कौन सा है, सेल पैडिंग। क्या है? Cell padding. Cell padding, what is the use of cell padding? Cell padding का मतलब ये है, जैसे मैंने लिखा है, ये हमारी एक सेल रही, क्या रही है हमारी सेल, इस सेल में मैंने लिखा अपना नाम राहुल, यस, तो ये जो हमने टेक्स्ट लिखा हुआ है, इस टेक्स्ट और सेल के बीच में जो स्पेसिंग आ रही है, टेक्स्ट और सेल के बीच की ये जो स्पेसिंग होती है, इस स्पेसिंग को हम डिफाइन करने के लिए किसका यूज करते हैं, सेल पैडिंग का यूज करते हैं। आई बात समझ में नहीं? क्या जो हम सेल के अंदर टेक्स्ट लिख रहे हैं वो टेक्स्ट और सेल के बीच का जो डिफरेंस है, ठीक है, उसके बीच की जो क्या है स्पेसिंग है, सेल और टेक्स्ट के बीच की जो स्पेसिंग है, उस स्पेसिंग को डिसाइड करने के लिए हम सेल पैडिंग का यूज करते हैं। इसका भी वैल्यू, इसकी भी वैल्यू आपकी पिक्सल में दी जाती है, जितने पिक्सल जैसा आप डिसाइड करना चाहें वैसा आप इसमें डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगला जो है आपका छठवां, वो है कैप्शन एलिमेंट। क्या है? कैप्शन, ठीक है। अगला क्या है आपका? कैप्शन मोस्ट है। ठीक, तो देखो कैप्शन एलिमेंट का यूज क्या किया जाता है, जैसे अपन ने पिछली बार टेबल बनाई थी, ठीक है, इस टाइप की एक टेबल थी, यहाँ पे सीरियल नंबर थे, नेम थे, डेजिग्नेशन थी और यहाँ सैलरी थी, ठीक है। इस टेबल के ऊपर आपको ये बताना है कि ये टेबल किस चीज की है, है ना। इस टेबल के ऊपर आपको यहाँ बताना है कि ये टेबल आप किस चीज की बना रहे हो, ठीक है। तो वो उस चीज को डिसाइड करने के लिए हम क्या करते हैं, कैप्शन एलिमेंट का यूज करते हैं, ठीक है। So caption element is use to define the title of the table, ऐसे भी बोल सकते हो, टेबल का टाइटल डिसाइड करने के लिए हम कैप्शन एलिमेंट का यूज करते हैं, ठीक है। लिखते कैसे हैं, सिंपल सी बात है, वही लिखा अपन ने, टेबल लिखा, टेबल में हम लिखेंगे क्या, कैप्शन, ठीक। कैप्शन खुद अलग एलिमेंट है आई थिंक, नहीं ऐसे नहीं लिखते इसको, टेबल का एट्रीब्यूट नहीं है, कैप्शन एक टेबल के अंदर एलिमेंट है। Caption is not an attribute, it is an element. ये क्या है आपका, एक एलिमेंट है। जैसे कि कौन सा था, टी आर एक एलिमेंट था, टी एच एक एलिमेंट था, टी डी एक एलिमेंट था, वैसे ही कैप्शन क्या है, एक एलिमेंट है, ठीक है। तो कैप्शन एलिमेंट का यूज कैसे किया जाता है, देखो भाई, ये लिखेंगे हम सिंटैक्स, ठीक, सिंटैक्स में हम लिखेंगे कैप्शन, ठीक, और कैप्शन के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे टेक्स्ट और फिर स्लैश कैप्शन से इसको क्या कर देंगे, क्लोज। तो कैप्शन और स्लैश कैप्शन के बीच में जो टेक्स्ट आप लिखोगे वो टेक्स्ट क्या होगा, टेबल के टाइटल के रूप में हमें यहाँ पे शो होगा। बात समझ में आई? ठीक, टेबल के टाइटल के रूप में टेबल के ऊपर आपको क्या होगा, ये शो होगा। अब ऊपर ही क्यों शो होगा सर, तो बिल्कुल नहीं, कैप्शन का एक एट्रीब्यूट होता है अलाइन एट्रीब्यूट, ठीक, कैप्शन का एक एट्रीब्यूट होता है अलाइन एट्रीब्यूट, जिसकी वैल्यू क्या क्या होती है, जिसकी वैल्यू होती है टॉप बॉटम लेफ्ट राइट। क्या होता है? टॉप बॉटम लेफ्ट और राइट। बात समझ में आई कि नहीं आई? ठीक, क्या है आपका जो कैप्शन एट्रीब्यूट एलिमेंट है, उस कैप्शन एलिमेंट का एक अलाइन, अ, एट्रीब्यूट होता है अलाइन एट्रीब्यूट। और अलाइन एट्रीब्यूट की वैल्यू क्या क्या होती है? टॉप होती है, बॉटम होती है, लेफ्ट होती है और राइट होती है। मतलब अगर आप टेबल के लेफ्ट में कैप्शन लिखना चाहते हो तो लेफ्ट एट्रीब्यूट लगा दो, टेबल के राइट में लिखना चाहते हो तो राइट एट्रीब्यूट लगा दो, टेबल के ऊपर लिखना चाहते हो तो टॉप, अ, अ, टॉप अलाइनमेंट यूज कर लो, और इसके नीचे लिखना चाहते हो तो बॉटम अलाइनमेंट यूज कर लो। ठीक है, अलाइनमेंट यूज करने का तरीका कुछ नहीं, देखो ये लिखा है अपन ने कैप्शन, कैप्शन के अंदर गए लिख दिया align equal double inverted comma के अंदर हम यहाँ पे वैल्यू लिखेंगे, क्लोज, यहाँ पे टेक्स्ट आएगा स्लैश कैप्शन, यस और नो। ठीक, तो यहाँ पे जो वैल्यू है वो इन चार में से कोई भी एक हो सकती है आपकी, या तो टॉप हो सकता है, या बॉटम हो सकता है, या लेफ्ट हो सकता है, या राइट हो सकता है। जैसा आपकी रिक्वायरमेंट है, जैसा आप टेबल को टाइटल देना चाहते हैं, टॉप में, बॉटम में, लेफ्ट में, राइट में, जहाँ भी वो आप अलाइनमेंट का यूज कर दो, तो उसके अकॉर्डिंग क्या आ जाएगा आपका। क्लियर की नहीं क्लियर? ओके, आगे बढ़ते हैं। ठीक, तो कैप्शन हो गया, कितने कितने हो गए? हाँ, सेल स्पेसिंग। अच्छा चलो भाई अगला, अगला देखो क्या होता है, सातवां, सातवां है आपका नो रैप। नो रैप, कोई रैप नहीं करेगा, सब बात गाना गाएंगे, कोई रैप नहीं करेगा देखो भाई। ठीक है, इसका मतलब है नो रैप। नो रैप का मतलब देखो क्या होता है, जैसे हमने लिखी है कितना, हमारा ये रहा सेल, इसमें मैंने लिखा राहुल तुम क्या एच टी एम एल की क्लास लेते हो। ठीक, अब देखो जब हमने इसमें ये लिखा तो ये देखो राहुल तुम, फिर अगली लाइन में आ गया क्या तुम एच टी एम एल, अगली लाइन में की क्लास लेते, अगली लाइन में हो, ऐसे आ रहा। लेकिन अगर हम नो रैप का यूज करेंगे तो, अगर हम नो रैप का यूज करेंगे तो ये ऐसा नहीं आएगा, तो ये देखो ऐसा आएगा, ऐसे।
ठीक, आया बात समझ में? मतलब नो रैप, रैप टेक्स्ट क्या होता है? रैप टेक्स्ट मतलब टेक्स्ट को ब्रेक करके अगली लाइन में लाना। लेकिन अगर हमने यूज कर दिया नो रैप, मतलब इसका क्या होगा, वहां पे आपका टेक्स्ट रैप नहीं होगा, ठीक है, टेक्स्ट रैप नहीं होगा, एक ही लाइन में चलता चला जाएगा। ठीक, तो ये कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। ठीक है, सेल इतना था, अब सेल अपने आप बड़ा हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग। ठीक, ऐसे, हाँ नहीं, ऐसे हो जाएगा जी। बात समझ में आई कि नहीं आई, है ना? लेकिन अगर हम लिखते नो रैप का यूज ना करें तो फिर आपका टेक्स्ट ऐसे आएगा, क्लियर ना? उसी सेल के अंदर वो रैप होता होता जाएगा और सेल की क्या बढ़ती जाएगी, ऊंचाई बढ़ती जाएगी, सेल की ऊंचाई बढ़ती जाएगी, है ना? क्लियर कि नहीं? ठीक, ऐसे में अगर हम नो रैप का यूज करेंगे तो सेल की चौड़ाई बढ़ती जाएगी, है ना? और अगर नो रैप का यूज नहीं करते हैं तो सेल की ऊंचाई बढ़ती जाएगी। नहीं आया नहीं? ठीक, वो क्यों बढ़ती जाएगी? जैसा टेक्स्ट बढ़ता जाएगा वैसे, ऐसे नहीं कि एक लाइन लिखी तो ऊंचाई बढ़ जाएगी, नहीं, है ना। एक, एक नाम लिखोगे, अगर राहुल लिखा तो थोड़ी ना बढ़ेगी उतनी, तो उसकी सेल की चौड़ाई होगी ना कि वो राहुल को एडजस्ट कर लेगा। ठीक, अब राहुल तुम क्या एच टी एम एल पढ़ाते हो, ये करते हो, वो करते हो, इतना लंबा सेंटेंस लिखोगे तो वो फिर क्या होता जाएगा, ब्रेक होता जाएगा और सेल की ऊंचाई बढ़ती जाएगी। क्लियर कि नहीं क्लियर? ठीक, इसके बाद सात के बाद आठवां अपन देखते हैं क्या, बैकग्राउंड। अगर हम, अगर हम क्या करें, हमारा जो टेबल है उस टेबल के बैकग्राउंड में हमें कोई इमेज सेट करनी है, क्या टेबल के बैकग्राउंड में कोई इमेज सेट करनी है तो वहां पे हम क्या यूज करेंगे, बैकग्राउंड एट्रीब्यूट का यूज करेंगे। नहीं आई बात समझ में? किसका? नो रैप का। नो रैप का सिंटैक्स होगा आपका, ये गए हम टेबल के अंदर धड़ाक से ढम गए, ठीक, और बस लिख दिया नो रैप, इसका कोई वैल्यू वैल्यू नहीं देना पड़ता, नो रैप लिख दो, खत्म। ठीक है। बैकग्राउंड का किस यूज किसमें किया जाता है? यदि हम चाहते हैं कि हमारी टेबल के अंदर, हमारी टेबल के बैकग्राउंड में एक इमेज सेट हो जाए, मतलब जो बैकग्राउंड में, वेब पेज के बैकग्राउंड में जो है वो रहने दो, लेकिन टेबल के बैकग्राउंड में भी एक इमेज आ जाए, उसके लिए हम बैकग्राउंड एट्रीब्यूट का यूज कर सकते हैं टेबल के अंदर। क्लियर? हमें नहीं चाहिए सर इमेज विमेज, हमें नहीं चाहिए, वी डोंट लाइक इमेज, हमें इमेज बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ठीक है, सो हमें तो कलर लगाना, तो बीजी कलर लिख दो, लेकिन ये हम लिखेंगे किसमें अंदर, बॉडी टैग के अंदर नहीं लिखेंगे। अगर बॉडी टैग के अंदर लिखोगे तो क्या हो जाएगा, पूरे पूरे वेब पेज पे आ जाएगा वो बैकग्राउंड, है ना। हम अगर टेबल टैग के अंदर बीजी कलर यूज करेंगे तो केवल टेबल का क्या हो जाएगा, बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाएगा। नहीं है वैसे नहीं आ गई ना पक्का। इसके बाद दसवां, टेबल के अंदर जो हम टेक्स्ट लिख रहे हैं उस टेक्स्ट का कलर डिफाइन करने के लिए हम क्या करते हैं, टेक्स्ट का यूज करते हैं। ठीक, सिंटैक्स तीनों का कैसे हो जाएगा, हम गए टेबल के अंदर, लिखा background equal double inverted comma के अंदर जो भी इमेज डालना चाहते हैं उस इमेज का यूआरएल हम यहां पे क्या कर देंगे, डाल देंगे। पता ठीक, हमें सर जी इमेज नहीं डालनी, हमें तो कलर डालना है, तो कलर डालना है तो होली खेलो भी, हमें क्या दिक्कत है, बीजी कलर लगाओ, BG colour equal to double inverted comma में कलर का नाम डाल दो या उसका कोड डाल दो, ठीक, कलर नेम डाल दो या कलर का कोड डाल दो, हेक्सा कोड जो होता है अगर आपको आता है तो ठीक, नहीं तो कलर का नाम आप यहाँ पे लिख सकते हो। टेक्स्ट का यूज करना है सर जी तो टेबल में गए, बीजी कलर तो हम डाल ही चुके थे सर अपना, बीजी कलर इक्वल टू हमने जो भी कलर लिया था वो तो है ही, और इसी कलर के अकॉर्डिंग हमने क्या कर दिया, टेक्स्ट का भी कलर क्या कर दिया, चेंज कर दिया, है ना, टेक्स्ट का कलर भी अपन ने चेंज कर दिया। क्लियर। तो आप text equal to double inverted comma में कलर लिखेंगे तो जो आप टेबल टैग यूज कर, टेबल बना रहे हो उसमें जो हम टेक्स्ट लिखेंगे उसका कलर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा आपकी मर्जी के अकॉर्डिंग। क्लियर की नहीं? ठीक, ये सब चीजें आ गई कि नहीं आ गई, पहले तो हमें ये बता दो। ठीक, तो ये टोटल कितने दस एट्रीब्यूट हमने आपको किसके बताए, टेबल टैग के बताए, ठीक है, बताए कि नहीं बताए, क्लियर ना। तो इन एट्रीब्यूट का यूज करके हम अपने टेबल को सुंदर और सुसज्जित बना सकते हैं, बना सकते हैं कि नहीं बना सकते? ठीक है, तो आज आपका काम क्या है, घर पे जाना, नोटपैड खोलना, एक टेबल बनाना और उस टेबल में ये सारे जितने एट्रीब्यूट मैंने आपको बताए हैं इन सारे एट्रीब्यूट का यूज करके देखना कि किस एट्रीब्यूट से क्या हो रहा है। ठीक है, और अगर किसी एट्रीब्यूट में आपको दिक्कत आती है, परेशानी आती है, ठीक है, तो आप वो दिक्कत हमसे दूर करवा सकते हैं। ठीक है, तब तक सभी को वीडियो अगर पसंद आई हो और आपको ये सारे एट्रीब्यूट समझ में आए हों, ठीक है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, जो चैनल पे नए हैं वो उसे सब्सक्राइब करें चैनल को, ठीक है, और अपने दोस्तों को भी जोड़ें, और जो चैनल पे पुराने हैं, ठीक है, वो वीडियो को शेयर तो करते रहें और लोगों से सही सब्सक्राइब करवाएं। तब तक सभी को टाटा बाय बाय, राधे राधे, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय हिंद, जय भारत।